साथ्यों इन मुर्ग्यों का ये 69 डेज है और जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि हर एक हफते में मैं इन मुर्ग्यों को वजन करके आप लोग को दिखाऊंगा कि हर एक हफते में इन मुर्ग्यों का वजन कितना बढ़ता है और लास्ट मैंने इन मुर्गियों को 62 डेज में वजन किया था और आज इनका एक हफता हो गया है और अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि एक हफते में इन मुर्गियों का वजन कितना बड़ा है मेरे खयाल से इस हफते साइद इन मुर्गियों का वजन थोड़ा कम भी हो सकता है क्योंकि इस हफते मैंने एंटिबाइटिक का इस्तमाल ज्यादा किया है और जो commercial feed है उसका इस्तमाल कम करके धान ज्यादा मात्रा में मैं इन मुर्गियों को दे रहा हूँ उसके लिए सायद इन मुर्गियों का वजन इस हफते थोड़ा कम भी हो सकता है फिर भी चलिए देख लेते हैं कि 69 days में इन मुर्गियों का वजन कितना आया है इनको वजन करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूँ ये देशी मुर्गियों का सुनाली breed है और ये बहुत ही जल्दी वजन गेन कर लेती है तो चलिए अब हम वजन करते हैं और आप लोग देख सकते हैं मैंने एक मेल मुर्गा को पकर लिया है और इसे अभी मैं वजन करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ और आप लोग देख सकते हैं यहां एक मेल मुर्गा का वजन दिखा रहा है 970 ग्राम 69 डेज में एक मेल मुर्गा का वजन आया है 970 ग्राम अब मैं एक फिमेल मुर्गी को वजन करके आप लोग को दिखाने वाला हूँ तो चलिए एक फिमेल मुर्गी को पकड़ लेते हैं और आप लोग देख सकते हैं यहां एक फिमेल मुर्गी का वजन दिखा रहा है 705 ग्राम 69 डेज में एक मेल मुर्गा का वजन आया है 970 ग्राम और एक फिमेल मुर्गी का वजन आया है 705 ग्राम और 69 डेज में इन मुर्गियों का वजन कैसा है आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताईए मैं आप लोगों के हर एक कॉमेंट पढ़ता हूँ पर कुछ समझ सा के कारण में आप लोगों को रिपलाई नहीं दे पा रहा हूँ उसके लिए आप लोग मुझे माफ करना और अगर आप लोग ये जानना चाहते हैं कि एक हफ़ते में इन मुर्गियों का वजन कितना बढ़ा है उसके लिए आप लोग 62 डेज का वीडियो देख सकते हैं और वो वीडियो आप लोगों को इस वीडियो के लास्ट में एंड स्क और अगर आप लोगोंने पहले के वीडियो मिस कर दिये हैं तो वो वीडियो आप लोग जरूर देखिए उसका लिंक मेंने डेस्क्रिप्शन में दे के रखा हुआ है। और 69 डेज में मैंने इन मुर्गियों को सुबह के टाइम में एंटिबाइटिक पानी में मिला कर दिया था और राट के टाइम में मैंने इन्हें कुछ भी मैडिसिन नहीं दिया है प्लेन पानी दे के रखा हुआ है।